हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों objective general English by SP Bakshi. दोस्तों लगातार आप देख रहे हैं हमारे वीडियोस जो आ रहे हैं और बहुत अच्छे से मेरी कोशिश, मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आपको एक एक क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन करूं, आपकी कोई डाउट डाउट ही ना रह जाए, वो डाउट क्लियर हो जाए। बस यही मेरा एक ही एम है इस वीडियो को लेके आने का। और इस बुक को अगर आप बहुत अच्छे से कर लेते हैं, आपको एक्चुअली कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा दूसरा कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये ध्यान रहे, बहुत ऑनेस्टली आपको करना है। जितनी ईमानदारी मेरी आपको इस वीडियो में नजर आ रही है, उतनी ही ईमानदारी से आपको इस वीडियो को देखना है। कोई तरह का क्वेश्चन हो, कोई तरह की डाउट हो, आपको मिस नहीं करना है, ये ध्यान रहे। फोन नंबर मैंने शेयर कर दिए हैं, कोई तरह की डाउट या तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें या हमें व्हाट्सएप करें। व्हाट्सएप तो कर ही दें आप अपने नाम के साथ यह बताते हुए कि आप Digital Tyari के स्टूडेंट हैं। दोस्तों उससे क्या होगा कि आपको हम अपनी तरफ से कोई अपडेट, कोई वीडियो, कोई और ऐसी चीज जो मिस नहीं कर सकते या करना नहीं होना चाहिए, वो आपको जरूर सेंड करेंगे। दोस्तों एक चीज जरूर कहना चाहूंगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा और अच्छा लगे तो शेयर करिए, अपने मित्रों को भेजिए। मैं एक बहुत क्लियर बात बोलता हूं, निश्चल भाव से आपके पास ये वीडियोस हम लेके आ रहे हैं, इसमें कोई स्वार्थ नहीं है हमारा। जितने ज्यादा व्यूज होंगे उतनी हमारी एनर्जी होगी, उतनी एनर्जी जो है वो आपको ही ट्रांसफर करेंगे। अगर आप पहली बार आए हैं दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सब्सक्राइब करने में आपको कुछ नहीं लगेगा, पर हम हमारे जब सब्सक्राइबर्स नंबर बढ़ेंगे, डेफिनेटली दोस्तों मैं बता रहा हूं दुगनी एनर्जी के साथ हम और कुछ नया लेके आएंगे। इतना कुछ नया कि जो हो सकता है देश में कोई दूसरा चैनल ना करा रहा हो। मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूं, दूसरा कोई चैनल ना करा रहा हो, ऐसी चीजें हम लेके आएंगे। चलिए मैं लिए चलता हूं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 पे। देखिए 21 में आपने देखा कि they are working hard so that they may pass. क्यों किया था मे? क्योंकि निश्चयात्मक बात नहीं कह सकते। अगर वो वर्क हार्ड कर रहे हैं जिससे कि वो पास हो पाए, हो सकें, वो बात कर रहे हैं हम। यानी यहां पे बहुत क्लियर है, निश्चयात्मक बात नहीं करेंगे, इसलिए हमने मे लगाया। अब बात करते हैं दोस्तों 22 की। If they had run faster, वो अगर तेज दौड़े होते, they could catch the thief last night. अगर आपको याद हो इफ वाली कंडीशन जो मैं याद दिलाता हूं दोस्तों, इफ के साथ अगर हैड वी थ्री आता है तो साथ में दूसरे वाले पार्ट में कुड या शुड या वुड जो भी आए उसके साथ वी वन आएगा। Go sorry would have.
वी थ्री आएगा। अगर आप ध्यान से देखें would I, could I, should I, ये आ गया, और इधर वाले में देखिए हैड के साथ रन आ गया, तो हैड के साथ रन आ गया मतलब ये कंडीशन फुलफिल हो गई। यहां वुड या कुड या कुड तो आ गया, लेकिन ये कौन लगाएगा भाई? यही तो हमारी कंडीशन, अगर आप याद करिए कंडीशनल सेंटेंस में इफ वाले पोर्शन में हैड वी थ्री आएगा, तभी दूसरे वाले पोर्शन में हैव वी थ्री लगाना जरूरी है। यानी दे कुड कैच की जगह दे कुड हैव कॉट। मेरी बात को समझिएगा ध्यान से। If they had run faster, अगर वो तेज दौड़े होते, जितना दौड़े उससे भी तेज दौड़े होते, उन्होंने चोर को पकड़ लिया होता। कुड हैव कॉट, ये स्ट्रक्चर याद रखना जरूरी है। आपको याद दिला दूं दोस्तों, कुड प्लस वी वन वाला स्ट्रक्चर में यहां वी टू होता है जो कि नजर नहीं आ रहा है मुझे, तो चूंकि वो नहीं है इस कारण से यहां हैड प्लस वी थ्री का स्ट्रक्चर, यहां could have, would have, should have plus V three का स्ट्रक्चर बनेगा। क्वेश्चन नंबर 22 को ऐसे सॉल्व करेंगे हम। 24 नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बहुत 23 नंबर अब देखते हैं दोस्तों। वर शी आई, बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है दोस्तों। ये जो वर शी आई है, ये ध्यान रखिएगा, ये if I were I, if I were वाला ही कंडीशन है। इफ आई वर कहिए या वर शी कहिए, मतलब ऐसा ही सिमिलर कंडीशन है। यहां पे जो सेंटेंस है वो ऐसा बनना चाह रहा है, वर शी आई, अगर वह लड़की मैं होती, इफ शी वर आई, दोनों सेम है। इफ शी वर आई कहो या वर शी आई कहो, दोनों सेम है, ध्यान रखिएगा। ये इमेजिनरी कंडीशनल है, काल्पनिक कंडीशनल, काल्पनिक कंडीशन है। अगर वह, वह लड़की मैं होती, मतलब मैं, मतलब उस लड़की की जगह मैं अपने आप को रिप्लेस करके देख रहा हूं, she will not allow you to go, वो आपको अलाउ नहीं करती। तो क्या करना है दोस्तों, यहां पे विल की जगह वुड आएगा। ये ध्यान रखिएगा मेरी बात को, वुड क्यों करना है बहुत जरूरी है आपको ध्यान के। जब भी आई इफ आई वर वाली कंडीशन आती है, दूसरे वाले पोर्शन में वुड आएगा। चूंकि यहां शी आया है, वापस शी ही आएगा। अगर इफ आई वर शी, ऐसा बोलते हैं हम, इफ आई वर शी, मैं उसकी जगह होता। अभी देखिए वो क्या है, वह मेरी जगह होती तो ये काम नहीं करती। ध्यान सुनिएगा, वह अगर मेरी जगह होती तो वह तुमको अलाउ नहीं करती, जाने नहीं देती, मैं जाने दे रहा हूं। अगर हमने यहां पे वर शी आए लगाया है तो शी के अनुसार काम करेंगे। वर आई शी, मैं अगर उसकी जगह होता तो ये करता, यानी वहां पे आई लगाते, और दोनों ही केस में हम वुड का प्रयोग करते। तो मैंने शायद बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया है आपको। फिर भी अगर आपको लगता है कोई तरह की डाउट रह गई है, मुझे इस बात में कोई डाउट नहीं है, फिर भी आपको अगर कोई डाउट है तो जरूर पूछिएगा।
They stole the books, उन्होंने बुक्स चुराई। बिफोर द लेडी रिटर्न्ड, वह लेडी, वह औरत वापस आई उससे पहले उन्होंने बुक चुराई। अगर आपको याद हो बिफोर का नियम लिख देता हूं दोस्तों आप लोगों के लिए। बिफोर का नियम यह कहता है बिफोर से पहले आप लगाएंगे हैड वी थ्री, बिफोर के बाद लगाएंगे वी टू। मेरी बात को बहुत गौर समझिएगा, बिफोर से पहले लगाएंगे हैड वी थ्री, बिफोर के बाद लगाएंगे वी टू। यानी मेरी बात को समझिएगा, they had stolen, had V three. Lady return हो, वापस आए उससे पहले वह बुक्स चुरा चुके थे, चुके थे, हैड स्टोलन। तो आपने देखा दोस्तों बहुत इजीली, और आपको ये स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर वीडियोस के माध्यम से, SP Bakshi के माध्यम से मैं कम से कम 10-12 बार बता चुका हूं। उसके अलावा दोस्तों एक प्लेलिस्ट हमारे, हमारे जो प्लेलिस्ट सेक्शन है उसके अंदर बनी हुई है, जिसमें मोर देन 42-43 ग्रामर के वीडियोस हैं जो एक के बाद एक हैं और कनेक्टेड नहीं है। आप किसी भी दिन किसी को भी उठाएं, उसमें हमने बिफोर आफ्टर को बहुत अच्छे से क्लियरली आपको एक्सप्लेन कर रखा है, डेफिनेटली आप उसे देखें। क्वेश्चन नंबर 25 की क्वेश्चन को करते हैं हम आगे। देखिए जरा question number 25, as they were in trouble, चूंकि वो ट्रबल में थे, therefore they did not attend marriage, इसलिए उन्होंने मैरिज अटेंड नहीं करी। मेरी बात को समझिएगा, मैं पहले एक बार एक्सप्लेन कर चुका हूं, मैं पहले एक बार एक्सप्लेन कर चुका हूं, फिर यहां पे लिखता हूं दोस्तों, इसको तो मिटा दूं, ध्यान से देखिएगा। हमारे पास एक सिंपल सी लाइन आती है, एज हो, बिकॉज हो या सिंस हो। दो वीडियो छोड़ के पहले मैंने भी इस बारे में बात कर रखी है। इनके साथ में देयरफॉर हो, हेंस हो, सो हो, इन तीनों में से किसी का भी कनेक्शन इन तीनों से नहीं है। मतलब एज के बाद देयरफॉर नहीं आएगा, एज के बाद हेंस नहीं आएगा, एज के बाद सो नहीं आएगा, बिकॉज के बाद देयरफॉर नहीं आएगा, बिकॉज, मतलब इन तीनों में से कोई भी वर्ड अगर आ जाता है यहां पे, as they were in trouble, because they were in trouble, so they did not, hence they did not, जो भी ऐसा वर्ड आएगा वो गलत है। ये सारे क्योंकि या चूंकि वाले शब्द हैं, ये सारे इसलिए वाले शब्द हैं और इनका आपस में कोई मेल नहीं है। ये ध्यान रखेगा, इनका आपस में कोई मेल नहीं है। Which you did not, which you did can not be pardon. अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, विच यू कैन नॉट। अब क्वेश्चन को देखते हैं, विच का अजीब सा सेंस आ रहा है, विच यानी किस की बात कर रहे हैं हम, यहां पे कह देंगे व्हाट।
जो तुमने किया, what you did, इतना ही पढ़ो आप, what you did, जो तुमने किया, can not be pardoned. Pardon का मतलब होता है माफी योग्य है, मतलब उसकी माफी नहीं हो सकती। ये कहना चाह रहा है जो भी तुमने किया उसकी माफी नहीं हो सकती, वो माफ नहीं किया जा सकता। क्या ये बात समझ आ रही है दोस्तों? तो यहां हमने देखा क्वेश्चन नंबर 26 तक मैं सारी चीजों को, सारे क्वेश्चन को बहुत आराम से एक्सप्लेन किया हूं और बहुत क्लियरली आपको एक्सप्लेन हो गया है। एक और आखिरी वीडियो और हमारे Chapter 4 की रिवीजन की भी सारी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी। बिल्कुल स्टे कनेक्टेड दोस्तों। एक चीज जरूर मैं कहूंगा, Telegram ये भी एक ऐसा ऐप है जहां पे हमने अपना चैनल क्रिएट किया है, Digital Tyari. जरूर इससे कनेक्ट हों आप लोग, उस पे भी रेगुलर अपडेट्स आती हैं, जीके की अपडेट्स आती हैं, इंग्लिश के बहुत सारे वर्ड हैं। और एक चीज जरूर है कि आज हो सकता है कोई नया अपडेट ना आए, बट पुराने इतनी सारी इंफॉर्मेशन, इतने सारे वीडियोस, इतने सारी चीजें दे रखी हैं कि वहां भी कनेक्ट हों। बहुत सारे पुराने यूं कह सकते हैं क्वेश्चंस को पढ़ें, वर्ड्स को पढ़ें, मजा ही आ जाएगा। बहुत सारी एक्सप्लेन कर रखी है वहां भी चीजें, स्टे कनेक्टेड। और भी कोई नई चीज आती है तो वहां भी आपको मिल जाएगी। Thank you and take care.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.